काविधाकर किड्नैपिंग केस विदा इसमें पढ़ने वाले दोस्तों के सार रची अपरहन के स्वाजिस पुलिस ने क्या खुलासा छात्रा और एक दोस्त अभी भी बेसुरा राजिस्तान की कोटा के थाना विग्या नगर इलाकी से कोचिंग चात्रा के किटनैप के मामले का कोटा पुलिस ने खुलासा कर दिया है चातुरा ने दोस्तों के साथ मिलकर ही अपरहण के साजिस रची थी पुलिस ने बताए कि लड़की विदेश में पढ़ाई करना चाहती थी इसलिए उसने अपरहण के साजिस रची और पिता के वाटसअप नंबर पर किटनैप की चानकारी दी थी लड़की की फोटो भी पेजी थी फोटो में लड़की के हाथ पैर और मुह बदे हुए थे चातुरा को छोड़ने के एवज में 30 लाख रुपए की फिरोती मांगी गए थी चातुरा और उसके एक दोस्त की तलास स्पी अमरता दुहन ने बताया की चातुरा 3 अगस्त 2030 को अपनी मा के साथ कोट आई थी मामले में हर फैक्ट को चक करने के बाद क्लियर हो गया है की चातुरा के साथ किसी तरह की कोई वार्दात नहीं हुई है चात्रा अपने दो दोस्तों के साथ थी चात्रा और उसका एक दोस्त पुलिस को नहीं मिला है चात्रा और उसके दोस्त से अपील है की वा जहां भी हो नस्दी की पुलिस से संपर करे चात्रा की सुरक्षा को लेकर परिजन और प्रिशासन चिंतित है